नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप लोग, आश्रा करता हूँ, आप सब लोग अच्छे होंगे और आपकी तयारी भी बेहतरिन तरीके से चल रही होगी तो साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है कि हम लोग Modern History को जो है, स्टार्ट किये थे जिसमें हम लोग दो लेक्चर किये थे, जिसमें मूल तोर पे हम लोग बात किये थे, पहले में सी लेवस के बारे में और दुसरे में हमने बात किया था, हिस्टोरियोग्राफी ओफ Modern Indian History के बारे में तो यह Modern History का तीसरा लेक्चर है, देखिए क्लास continue नहीं होने के पीछे मूल बजाया है क्योंकि यह सबसे ज़्यादा मतलब मैं पूरे Modern Indian History की बात करूँ तो सबसे ज़्यादा मतलब complex जो था मेरे लिए और आपके लिए भी हो सकता है लेकिन आपके लिए complex नहीं हुआ क्योंकि मैं उसको थोड़ा सा असान करने की कोशिश किया हूँ वो है sources for the history of Modern India, यह बड़ा ही ज़्यादा complex हो जाता है क्योंकि आप यहाँ पर फिर यह समझ नहीं पाते कि इसको कैसे बाटे और किस तरीके से इसको हम लोग अध्यान कर सकें लेकिन फिर भी इसको हम लोग समझने की कोशिश तो करीं सकते हैं जैसे मैं थोड़ा सा समझाने की आपको कोशिश करूँ तो जैसे कि पता है कि हम लोग जब भी हम लोग पढ़ते हैं सोर्सेज को तो उसे हम लोग तीन हिस्सों में बाढ़ कर पढ़ते हैं आर्कोलोजिकल सोर्सेज के बारे में और लिटररी सोर्सेज के बारे में और एक तो हम लोग फॉरेन अकाउंट्स के बारे में पढ़ते हैं लेकिन अब सवाल यह है कि क्या archaeological sources modern Indian history को अध्यन करने के लिए हो सकते हैं या फिर literary sources होंगे तो क्या क्या हो सकते हैं या और जो foreign accounts होंगे वो क्या क्या हो सकते हैं तो देखिए इसको हमने mix कर दिया है क्योंकि बहुत जादा इसको हम लोग बढ़ा नहीं सकते हैं फिर भी इसको हम लोग समझने की कोशिश करते हैं क्योंकि sources for the modern Indian history की बात कर रहे हैं तो हम लोग तीनों को mix करके ही बात करेंगे और जैसे जैसे देखेंगे यदि और इसमें मुझे content यदि ज्यादा बेहतर उपलब्ध हो पाता है तो हम लोग फिर वहाँ पर भी बात कर लेंगे बीच में मैं एकाद lecture और जो है इस पर दे दूँगा फिलहाल या समझे कि modern Indian history को अध्यन करने के लिए जो हमारे पास sources हो सकते हैं वो जैसा कि हमने तीन बताया लेकिन जब आप देखोगे कि modern Indian history को जब हम लोग पढ़ते हैं तो उसमें basically हम लोग literary sources को ही पढ़ते हैं और यदि आप PhD करने चले जाओगे modern history में research करोगे तब फिर आप archaeological sources तक या फिर ancient history में research करोगे तब आप वहां तक पहुँचोगे लेकिन चुकि हम लोग modern की बात कर रहें तो modern का archaeological sources उस समय का inscription हो सकता है inscription के अलावा और क्या कह सकते हैं मतलब कुछ monuments बगरा हो सकते हैं लेकिन उसके अलावा देखेंगे तो archaeological sources बहुत कम ही मिलेंगे मुल तोर पर जो हमें मिलेंगे क्या मिलेंगे वह literary sources मिलेंगे जैसा कि आप यहां पर देख रहे हो the sources for the history of modern India is mostly literary sources there is plenty of information available on the political, social, economical and cultural developments in the country इन सारे चीजों पर आपको पढ़ना हो तो इतने सारे information है परियाप्त हैं आप जो चाहें जहां से चाहें पढ़ सकते हैं लेकिन आप जब sources पढ़ना चाहें तो आपको मूल तोर पर जो है literary sources पर ही dependent रहना पढ़ता है इस बात का पूरा खयाल रखना है आपको पूरे modern history के दोरान अब सवाल या आपके दिमाग में आ सकता है कि जब हम लोग literary sources की बात करेंगे तो literary sources में किसकी बात होगी चुकि हम लोग modern history की बात कर रहे हैं तो literary sources में हम लोग basically books के बारे में बात कर सकते हैं या फिर जो records जो जारी किये गए हैं उसके बारे में या फिर minutes के बारे में भी बात हो सकती है या इसके अलावा जो है record जो रहा है East India Company का वह भी हमारे लिए एक source का काम कर सकता है इसके अलावा books के अलावा जो उस दोर में बहुत सारे writer आये हैं चाहे foreign के हो चाहे इंडिया के हो novels लिखे तो उसका क्या contribution रहा है वह किस तरीके से role play किया है उसके अलावा आप जो है इस दोरान बहुत सारे यात्रे भी आते हैं बाहर से तो उन यात्रियों के द्वारा जो चीजें लिखी गई भारतिये समाज को समझते हुए या फिर भारतिये स्वतंतरता संग्राम को समझते हुए वो तमाम सारी कितावें तमाम सारे reports तमाम सारे novels ये सारे के सारे हमारे लिए एक literary sources के तोर पे count किया जाएगा ध्यान रखना इस बात का चलिए जब हम लोग यहां पहुशते हैं तो आप देखिएगा कि literary sources हमें मिल कहां सकता है तो किताब के रूप में या government documents के रूप में या news papers के रूप में भी मिल सकता है अभी हम लोग इसी बीडियो में news papers के बारे में पढ़ेंगे कि modern history में कितने सारे news papers लाए गए थे जो colonial period में लाए गए और अजादी के दोरान तक चले कई सारे के तो अब बाद में भी जो है continue किया गया है magazines भी हो सकता है pamplets हो सकते है historical buildings हो सकते है ये हमारे archaeological sources में चले जाएंगे and other works हो सकता है art and architecture के field में या फिर biographies हो सकते हैं memoirs हो सकते हैं और miscellaneous sources हो सकते हैं ये सारे के सारे हमारे लिए क्या होंगे literary sources के तोर पे या फिर sources for the study of modern history के तोर पे इसे count किये जाएंगे अब देखना या है कि बहुत सारे बहुत सारे किताबे जो है अलग-अलग language में उपलब्ध हैं क्योंकि आपको पता है कि printing press के स्थापना होती है उसके बाद बहुत लेखन की कला में जो है एक अलग तरीके से क्रांती का दोर आता है तो अलग-अलग किताब छपते हैं इंडियन language में भी foreign language में भी छपते हैं और दोनों उपलब्ध भी हैं अभी भी उपलब्ध हैं तो classic इंडियन literature जैसे बांगला साहित देखेंगे या फिर आसामी साहित देखेंगे या बिहार के local language में देखेंगे या तमिल साहित देखेंगे तो सभी language में जो है उस period में खासकर 1757 से लेकर 1947 के बीच में बहुत सारी किताबे लिखी गई तो ये सारी की सारी किताबे हमारे लिए एक sources के तोर पे काम करेंगे हम लोग कुछ किताबों के बारे में जानेंगे जहां से सवाल पूछा जा सकता है या फिर जो हमारे reach में है क्योंकि ये हमारा topic नहीं है हम लोग PhD पे नहीं कर रहे हैं इस बात को ध्यान रखना है ये कहता है कि ये तमाम तरह के किताबे हमें बताती है कि कैसे हमारे हमेडिसिन का development हुआ ग्रिटिस पिरियड में क्योंकि एंसेंट में तो हम लोग पढ़ी चुके हैं ठीक है चलिए तो ये कुछ कुछ किताबे हैं या आप भी पढ़ सकते हैं government documents को यह आप access करेंगे तो वहां से आपको मिलेगा country के साथ कौन सा trade हो रहा था कितने का trade होता था कहां से trade होता था कौन-कौन से port थे वहां से कौन-कौन से माल का जो है ब्यापार किया जाता था कहां जा रहा था और उस पे कितना revenue लगता था कितना चुंगी कर लगता था ये तमाम तरह की चीजे जो है आपको government के document से मिलेगा उसके लावा करा at one time or another or the other the नबाप सो बंगाल नबाब अफ अबद आमीर सिंद के आमीर पंजाब के सिख और पस्चिम इंडिया के जो मराथाज है हैदर अलिटीपू सुल्तान इन सब के भी यहां भी कुछ न कुछ लिखा गया उस दोर में भी इन लोगों ने भी काफी क कुछ लिखा तो यह सारे भी हमारे लिए एक sources के तौर पे काम करेंगे पूर्तगी जाया डच चाया इंग्लिश चाया फ्रेंच चाय यह सारे order में दिया हुआ है तो इन लोगों के साथ साथ कई सारे यात्री भी आया थे तो उन लोगों भी जो है अपना अपना अकाउंट लिखा जिसमें कुछ के बारे में हम लोग जानेंगे भी मैं एक दो लिखवाऊंगा और यह सारे डॉक्मेंट्स चुकि यह सारे बस ऐसे ही मैंने पॉइंट में किया हुआ है तो यह आपको ज्यादा समझने की ज़रूरत नहीं है आपको साथ इंटरनेट पर मिल जाएगा आपको ज्यादा समझने की ज़रूरत है और बायोग्राफी जैन जो है मिम्र्स का एक अपना कंट्रिबूशन होता है जैसे अलग-अलग freedom fighters का अपना अलग-अलग जो है बायोग्राफी है किसी का आउटो बायोग्राफी है तो वह भी हमारे लिए एक सोर्ज के तोर पे काम करता है यहाँ पे गांदी हैं, नहरू हैं, भगत सीन हो सकते हैं अंबेदकर हो सकते हैं, सुवास चंदरवोस हो सकते हैं बहुत सारे लोग हैं लेकिन कुछ जो मूल तोर पे जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उनके बायोग्राफिस को आपको ध्यान में रखना जरूरी है अब जो है हम लोग जो अलग-अलग करके थोड़ा सा पढ़ने की कोशिश करते हैं समझने की कोशिश करते हैं इसको हटा देता हूँ और फिर मैं ब्लैंक स्लाइड ले लेता हूँ चलिए अब देखिए जैसे मुझे समझने की आप सकता हो थोड़ा सा हाँ चलिए तो अब हम लोग इसमें यह समझेंगे कि क्या-क्या हो सकता है हमारे पास तो अभी हमने बताया कि देखो government का जो है records हमारे लिए वो तो काम करेगा ही तो British East India Company का जो record है वो हमारे लेक source के तोर पे काम करेगा तो East India Company ने कई सारे भी लेख जारी करवाये थे आपको पता है कि 1600 में इसकी अस्थापना हुई और 1600 से लेकर के 1857 के reward तक यह continue करते हैं तो इस दोरान कई तरह के report भी जारी किये जाते हैं यह सारे reports जो है आप जब research के field में आएंगे तब आपको जरूरत पड़ेगी अभी मुझे नहीं लगता इसकी जरूरत है कहीं पे भी लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि यह आप पढ़ना चाहें तो मैं इसको आपको दिखाता हूँ East India Company के कुछ records हैं जो हमने download किये हैं वो आपके लिए जानना जो है जरूरी है आप भी इसको access कर सकते हैं मैं बताऊंगा इसका तरीका क्या है देखिए यह जैसे यह देखिए यह मैं यहां से आपको जो है दिखाता हूँ यह जो किताब है इसमें basically इसी के बारे में mentioned है यह दिखाने का बस इतना purpose है कि देखिए आप को जानने के जरूरत नहीं कि आप इतना पढ़कर क्या करो गया यार रिसर्च में तो जाना नहीं अभी मतलब अभी तो आपको पढ़ना ही है न बस लेकिन फिर भी आप जानो जानना चाहिए यहां पर जैसे बहुत सारे records को यहां पर mention किया गया देखिए list of marine records on the late east india company and the subsequent gate record department of east india office London तो यह 1896 में इसको compile किया गया इंडिया office London में जो है यह अभी भी उपलब्ध है इसके introduction पार्ट में जाएंगे तो बहुत तमाम तरह की चीजों का जिक्र किया गया है और last में जब इसके footnotes में जाएंगे तो जैसे देखिए boys of sir james lancaster to the indices ऐसे करकर के इसमें इतने सारे reports का जिक्र किया गया है देखिए court minutes है 7 October 16 court minutes है 11 December 16 यह सब आपको जो है आप मिलेगा कहां से चुकि आप ज़्यादा यदि इक शुक हो और आप ज़्यादा और इसमें explore करना चाहते हो आपको लगता है कि मैं जानना चाहती हूँ या जानना चाहता हूँ तो आप मुझे टेलिग्राम पे जुड़कर जरूर text कर देना ताकि मैं आपको individual हो भेज सकूँ और अपना number मुझे text कर देना क्योंकि मैं एक group तयार कर रहा हूँ WhatsApp पे जो paid courses में जो लोग जुड़े हुए हैं ताकि मैं वहाँ पे सारा जो है शेर कर दूँ देखिए ये सारे records हैं उसी दोरान के records हैं आप बताओ ये सारी चीज़ें आपको कहीं नहीं मिलने वाली आप कितना भी कुछ कर लें या फिर आप YouTube पे कहीं पे क्लास बगरा भी करते हैं तो आपको गुरु जी नहीं बता सकते हैं क्योंकि इतना research करने की जरूरत भी नहीं है क्योंकि ये थोड़ा ज्यादा हो जाता लेकिन फिर भी मैं help करना हूँ इस मामले में कि आप जो research के field में आओगे तो मुझे लगता है कि आपको ये सब पहले से थोड़ा बहुत सीखना चाहिए जैसे यहाँ पर देख सकते हो court minutes and marine records court minutes history of merchant shipping courts minutes, lancister voyages ये सारे के सारे यहाँ पर mentioned है और इसमें जैसे जैसे आप नीचे आओगे सारे के सारे reports हैं देखिए ये सारे records हैं तो ये सारे के सारे records आपको modern Indian history का जब आप economical history पढ़ेंगे तो उसमें आपको help करेगा देखिए मैं page scroll करता जा रहा हूँ ये खत्मी नहीं हो रहा है तो मैं इसमें जैसे कुछ पढ़ करके आपको बताता हूँ जैसे देखिए 1749 का है 739 का है देख रहा है आप यहाँ पर देखिए 1749 का है और 19 अक्टूबर 1749 का East India Yard Captain कोन है याँ Captain का नाम नहीं है तो Captain का नाम नहीं है इसका मतलूब उपर वला होगा तो William Vale है Captain देख रहे हैं आप ठेक और Ship क्या है East India Yard Ship का नाम है Captain का नाम है Log Ints है यानि कि यहाँ पर जो है 19 अक्टूबर 1749 को चला और फिर यहाँ पर यहाँ पहुंचा 9 जुलाई 1740 को क्योंकि अब तो उस समय इतना ज़्यादा Science डेवलप किया नहीं है तो समोद्रिक व्यापार ही हो रहा टाइम भी लगता है Reference नंबर दिया हुआ है Receipt का बुक नंबर दिया हुआ है यहाँ पर देख सकते है 688 सी यह सारा चीज और टुकिस को Saint Helena को जा रहा है Saint Helena मतलब Saint Helena वो नहीं जो आप समझ रहो चंगुप मौरे के समय वाला उसकी वाइफ नहीं ठीक है उसी तरीके से यहाँ पर इतनी सारी चीजे है जो दी हुई है Ship का नाम है Captain का नाम है और कब जहाज निकला कहा निकला और कब पहुंचा यह तमाम तरह की चीजे जो हैं आपको यहाँ पर मिल सकती है East India Company के Records में देख रहे हैं आप यह नीचे में पूरा का पूरा अपेंडिक्स में इन ही तमाम सारे चीजों का जिकर किया है देखिए Java Continent जैसे Java Deep को आप लोग जानते हो ना Java Continent में अब देखिए यहाँ पर Index Number दिया हुआ है Date दिया हुआ है Previous Classification दिया हुआ है from the Dutch Records at Batavia यह 1818 में यह record किया गया है बताए और यह जो है यह आपके लिए एक source के तौर पे काम करेगा यही इसकी खास बात यह है तो यहाँ आपको थोड़ा सा समझना जरूरी था और मैं एक किताब और मैंने download किया था वो मैं आपको दिखाता हूँ वो भी आपके लिए जरूरी है जैसे East India Company Factory का records है यहाँ पर तो आप यह देख सकते हो जैसे आप लोग बोर मत हो ना क्योंकि यह आपके लिए जानना जरूरी है sources की बात यह दि हम लोग कर रहे हैं तो यह जानना पड़ेगा आप बोर हो रहे हो जापान फैक्टरी रिकॉर्ड सोला सो से लेकर सतरह सो दो के बीच का है इसमें जो जापान हुआ जापान के साथ ट्रेड हुआ है ठीक है क्लोब का क्लोब आप समझे लोग का सीप का कमपनी मतलब यह तमाम तरह की चीज़ा आप देख लीजे कौन-कौन था उसमें रिचर्ड विकम, विलियम एटन, वॉल्टर काडेवन या एड्मन सेयर्स यह तमाम तरह के लोगों का सब कुछ नाम भी दिया हुआ है यह इस्ट इंडिया कंपनी फैक्टरी का बकायदा ओफिसियल रिकॉर्ड है दरिकॉर्ड फोर जापान इंक्लूड उसके बाद नीचे चलते जो देखो चाइना के साथ फैक्टरी रिकॉर्ड जो है फैक्टरी रिकॉर्ड जो है पंदर सो चैनवे से लेकर अठारा सो चालिस के बीच का है ठेक उसके बाद यह दि हम लोग चले हैं तो देखिए यहाँ पर दिया हुए डाइरी ज आप दा सूपर कार्गोज सूपर कार्गोज आप समझ रहें न आप दा सीप, पेपरस आप दा बोर्ड आफ कंट्रोल कांटोन डाइरी आफ चाइनीज डेव्ड, कांटोन फैनेंशिल कंसल्टेशन कैंटोन कॉमर्शिल कंसल्टेशन, कैंटोन फैक्टरी कंसल्टेशन, एजेंसी कंसल्टेशन उसी तरीके से जो है यहाँ पर और भी दिया हुआ है डीटेल में मेमोरे अप दाइस्ट इना कंपनी स्टेड विस चाइना लिस्ट ऑफ कमोडिटीज फोर सेल टू चाइना यहाँ पर जाते जाओगे जाते जाओगे आपको डीटेल खत्म होने वाला नहीं है यह नोट पार्ट टू है चाइना फैक्टरी रिकॉर्ट्स पंदर सो चैनवे से ठारा सो चालिस आ गया अब इसमें फिर और उसी तरीके से सारा का सारा विस्तार से दिया हुआ है आगे देखिए जैसे अब यहाँ पर आ गया फोर्ट सेंट जॉर्ज मदरास का फैक्टरी रिकॉर्ड सो फच्पन से लेकर सत्रह सो चार यहाँ पर दिया हुआ है सीप का नाम हेक्टर था यहाँ पर ट्रेड क्या हुआ क्या हुआ कब हुआ कौन-कौन था उसमें शामिल यहाँ पर देख सकते हो कंसल्टेशन ऑप दा गवर्निंग कॉंसिल ऑफ फोर्ट सेंट जॉर्ज उसका सब कुछ दिया हुआ है नाम दिया हुआ है नाई दिल्ली में तो आप यहाँ पर भी जाकर के जो है इसको एक्सिस कर सकते हैं ये थोड़ा इन्फॉर्मेशन जादा हो गया मैं समझ सकता हूं इसके अलावा एक और मैं दिखाना चाहता हूं आप लोग थोड़ा सा पेसेंस रखो या देखो इंडो ब्रिटिस ट्रेड बुक ये हमने डाउनलोड किया सिर्फ ये लिए कि आप लोग के 1557-1557 के बीच जो है इस्ट इंडिया कंपनी का क्या-क्या रिकॉर्ड रहा है इस किताब में जो है बहुत ही जादा विस्तार से दिया हुआ है तो यह मैं आपको भेज सकता हूं आपको मैंने बताया कि आप कैसे जूड़ सकते हैं चलि अब मैं बापस जो है वहीं आता हू जहां पर हम लोग थे चलिए तो यह रिकॉर्ड के बारे में हो गया आप देख सकते हो इसमें ज्यादा रटना नहीं मैं बस आपको समझाने की कोसिस कर रहा था अब देखिए चुकि उस समय केंदर सरकार वही है इस्ट इंडिया कंपनी ही है उसके अलाबा जो और भी आएंगे वो भी आपके लिए लिटरी सोर्सेज के तोर पे काउंट किये जाएंगे उनको भी आपको काउंट करना होगा और वो ऐसे ही यहां पर शामिल होंगे उसके बाद देखिए यदि आगे हम लोग बढ़ें तो आपको एक बात बताओं पहले जो है इंपीरियल रिक अर्काइव उफ इंडिया के नाम से दिल्ली में स्थापित किया गया तो यहां दिल्ली में सिफ्ट कर गया इसलिए भारत सरकार का या फिर भारत के हिस्ट्री से जुड़े हुए जितने अभिलेख हैं आल्मोस्ट वह आपको यहीं पर मिलेंगे नेशनल अर्काइव उफ अभी मैंने अड्रेस भी बताया उपर में कि आप कहां से कहां जो है वो इस्थित है आप उसको जा करके देख सकते हैं कुछ जीव डिस्यरी से रिलेटेड विया विलेख जारी किया गया जैसे उदाहरन के तोर पे दी मैं कहूं तो आपको याद होना चाहिए फोर्ट बिल बीच में जो है जारी 61 मतलब 1861 उसके बीच में और आपको पता है कि मतलब जो क्या नाम है कलकत्ता और बॉंबे और मदरा से तीन तरीके के कोर्ट भी बनाए गया इन्वस्टीज बनाए गया तो यहाँ पर जो डॉक्मेंट सी कठा किये गया या फिर जो कुछ भी लिखा गया वह भी हमारे लिए modern Indian history के लिए sources के तौर पे count किया जाएगा काम होगा चलिए इतनी सारी बाते आपको समझ में आती है तो आप सच में बहुत अच्छे स्टूडेंट हो अधी सच में समझ में नहीं आती है तो भी अच्छे स्टूडेंट हो कोसिस करो समझ में आ जाए चलिए अब हम लोग यह बात कर लेते हैं कि जो जहां से हमसे सवाल पूछा जाता है सवाल पूछा जाएगा दो तीन जगह से कि उस दौरा न्यूज पेपर्स कौन-कौन रहे हैं या फिर उस समय जो नोविल्स लिखे गया या किताब लिखे गया उसके बारे में आप से अथारा डूरेन आकाउंट्स है हलाँकि इसको मैं अभी ऐसे ही स्वाट में बता रहा हूं कि उसके मैं और विस्तार में यूर पेच्टा दूर अप्टार कर अगने हु सर में बना आतारा लगो सा को लिस्ता इकशा पांठा जो है आप तक पहुंचा दू हम से और जामि हेन का बेंजामिन हेन इसका लिख लिजेगा अठारा सो चौदह 1814 में इसमें लिख लिजेगा सेवरल तूर्स थ्रू बेरियस थ्रू बेरियस पार्ट्स अफ दे पनिंसुला उसके लावा एक दू और लिख लिजे 1831 की जेम्स बर्न्स इसका लिख लिजेगा वीजिट तू दा कोट अफ सिंध आगे क्लिख लिजेगा डेवीड सन का डेवीड सन अठारा सोते तालीस इसमें लिखियेगा डायरी ओफ दे ट्रेवल्स अड डायरी ओफ दे ट्रेवल्स अड एडवेंचरस इन अपर इंडिया अपर इंडिया मतलब नॉर्थ इंडिया की बात हो रही है उपर बले इंडिया की ठीक है और एक लिख लिजेगा डबलू एच स्लीमेन डबलू एच स्लीमेन का जर्नी थू दा किंगडम ओफ अबद जर्नी थू दा किंगडम ओफ अबद अब देखो यह तो कुछ कुछ है मैंने किताब जो वहाँ पर दिखाया आपको उसमें कम से कम आपको हजारों मिलेंगे तो आप वहाँ से उसका जो है फायदा उठाएंगे आप एक पर जूड़ जाना मैं उसको कोशिश करूँगा भेजी दूँगा तो आपके लिए ज्यादा बेहतर होगा तो ये ट्रेवलर अकाउंट में भी जो जूड़ा हुआ है अब जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो चीज होता है वो मौडन हिस्ट्री में मौडन हिस्ट्री के सोर्सेज में वह तो एक किताब हमने बताया और दूसरा जो होता है न्यूज पेपर्स ठीक है तो किताब और न्यूज पेपर्स का सबसे ज़्यादा कंट्रिव्यूशन रहा है तो ये ध्यान रखो किताब और न्यूज पेपर्स की बात करें हम लोग तो किताब में पहले कुछ-कुछ देख लेते हैं, अब जब किताब की बात करें हम लोग तो ध्यान रखिए, कि बुक्स में जब हम लोग बात करेंगे तो हो सकता है कोई classic text हो, या फिर pen level पे, pen India के level पे काम किया गया हो उसमें, या फिर हो सकता है कोई regional language में लिखा गया हो, तो उसको हम लोग कैसे access करें, तो उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि मैं जितना बताओंगा उतना ज्यादा तो परियाप्त नहीं होगा, लेकिन हाई exam के point अभी उसे परियाप्त हो जाएगा, उसके लिए ज्यादा नहीं करना है, फिर भी मेरा suggestion है कि आप ल लोग हैं, तो इन सब की रचनाएं जो हैं, उसको एक बार एक जगा collection करकर करके आप उसको पढ़ लीजेगा, collection मतलब उनकी रचनाओं को नहीं पढ़ना है, बस नाम पढ़ लेना है और language और फिर कब publication हुआ, बस इससे ज़्यादा आपको जानने की जरूरत नहीं है, इससे लेजेगा काजी नजरूल इसलाम बहुत फमस आद्मी है, काजी नजरूल इसलाम 1899 से 1976, इन्होंने लिखा है, बस नाम याद रखिए कि ये सब फमस आद्मी है, काजी नजरूल इसलाम जो हैं, उसके अलावा उर्दू में के फिल्ड में कहें तो मुहंभब इक्वाल कि यार यह जह है आप को जान लेना चाहिए कि यार यह जो है आपसे पुछा जा सकता है तो देख लीजे उसमें से कुछ कुछ लिख लीजे जैसे आप लोग बंकिम चंदर चटरजी को जानते होंगे तो वो बंगाल के कहा जाता है कि पहले नोबलिस्ट है ठीक है तो उनके वारे पहली बात क्या आद रखने हैं पहले नोबलिस्ट है बंकिम चंदर चटरजी बी सी सी मेल करते होंगे तो याता होगा ठीक है चलिए तो इनका जो है यदि सबसे फेमस की बात करें तो आनंद मत जो है और अठारा सो बैरासी में है छपा है ठीक है है ना उसके अलावा आपको पता है कि इन्होंने रास्टिये गित गाया बंदे मातरम गित गाया ठीक और लिख लेज़ेगा गुजराती साहित में एक बहुत बड़े बिद्वान हुए हैं उनका नाम है सूरे राम देसाई अब इसमें जो है जब मैं बांगला की बात किया तो इसमें आप रभिन ना टैगोर को शामिल कर सकते हैं गितांजली को उनका लिख सकते हैं या फिर उनका जो कंट्रिब्यूशन राहलांकी वो सब हम लोग आगे पढ़ेंगे यहां पर सूर्सेज में बस आपको एक आइडिया जानना जरूरी है क्योंकि यार ऐसे पढ़ने में आगे फिर मजा भी नहीं आएगा इसलिए कुछ कुछ जान लो तो यह जो है सूरे राम देसाई है देसाई टाइटल जो ऐसे ध्यान रखिए ज्यादा समझना नहीं है देसाई सर्निम जो है वह है गुजरात का आपको कैसे याद रखना है कोई राइटर का नाम है तो उसके सर्निम से भी हम लोग पकड़ सकते हैं तो जैसे ही एक सर्निम को पकड़ो तो उसके बाद एक वर सर्च कर लो Google पे कि दिसाई सर्णिम के लोग कहां पर पैज आते हैं तो वो पता चल जा कि गुजरात ओरिजिन का है जैसे अभी भारत में बहुत सारे लोग हैं मतलब राजदीप सर्देशाई एक पत्रकार हैं और भी बहुत गुजरात में अलग-अलग लोग हैं तो अलग-अलग सर्णिम है तो आप इसे एक पकड़ सकते हैं पतलब एक तरीका बता रहा हूँ समझने के लिए आगे लिख लिजएगा आगे बात करें तो प्रेमचंद को आप लोग जान रहे हैं तो प्रेमचंद्टन के तो बहुत सारी रचनाय हैं तो प्रेमचंद की एक रंग-भुमी है बड़ा-फिमस है तो रंग-भुमी को लि लिए गुदान इन होने 1936 में लिखा है सेवा सदन 1929 में लिखा था जलियां वाला बाग जब हुआ था उसके अलावा प्रेमास्रम लिख लिख लिजेगा 1924 में लिखा उन होने और फिर बहुत सारी उपन्यास लिखे जैसे आप कफन की बात करें तो कफन जो है अपने गहानिया इन्होंने लिखी और हिंदी लिट्रेचर में ही और बात करें तो फनिस्वर नाथ रेनू ने भी काम किया उस दौर में जैसे मैला आचल बहुत अच्छा है आप पढ़ना जरूर मैं भी पढ़ा हूं इसे तो बहुत अच्छा है उसके अलावा आप ओडिया भासा म में बात करें तो महंती ने लिखा है महंती ने क्या लिखा है प्रजा नाम से गुजराती में बात करें तो पन्नालाल पटेल का है मेकल जीत मराथी में भाल चंद्र नमाडे का कोसला लिखा हुआ है और अंग्रेजी में अभी हमने कहीं पर इसे डाउनलोड कर रखा था नहीं नहीं वो नहीं है चलिए तो अंग्रेजी में जैसे लिख सकते हैं मुलक राज अनन्द का जो है लिखावा द अंटचेवल है बहुत फेमस है और कई बार पूछा गया एक्जाम में तो लिख लिजेगा अंटचेवल 1935 में लिखा था उन्होंने और आरके नरायन ने ल हुलक राज अनन्द में लिख लिजेगा और एक राजा राहो है तो राजा राहो ने लिखा था Kantha Pura तो यह इन सारी कितावें जिसके बारे में अभी हम लोग बात कर रहे थे यह सारी कितावों के बारे में उस समय जो modern इंडिया में जो इंडिया के समाजिक आर्थिक दशा जो थी Britishers के द्वारा जो exploitation किया गया उन तमाम तरह के condition का जो है इसमें जिक्र किया गया है इसलिए हमारे लिए sources के तोर पे काम करेगा और बाकी टैगोर का आप कुछ खुद से explore कर लीजेगा नहीं तो इस पे एक lecture और यदि हम करेंगे तो उसमें हम लोग और इस पे थोड़ा बहुत बात करेंगे लेकिन मुझे लगता है काफी है परयाप्त है आपको समझने के लिए इसमें और देख लीजे एक पार्ट हो सकता है पींटिंग बगेरा का पार्ट हो सकता है कि पेंटिंग का भी अपना contributeapon रहा है कोई कि कई लोग पेंटिंग के महाध्यम से ही चीजों को दिखा रहे थे अपना एक्स्प्रेशन ब्यक्त कर रहे थे तो वह सारी चीजें भी जो है इसमें आ सकती है जैसे उस वक्त जो है बनारस जो है एक चित्रकारी के मतलब प्लेस के लिए पटना भी है जो उस समय फेमस था उस चीज के लिए तो वहां से भी जो डॉक्मेंट्स मिलेंगे वह भी हमारे लिए जो है एक सोर्सेज के तौर पे काम करेगा ठीक है 1867 का रिबोल्ट है बहुत तरह के अकेडमी बनाये गए और यहां से कई सारे चीजों को एक्स्प्रेस भी किया गया बिरोध की आवाज को भी दर्ज किया गया और उसके अलावा उस समय के जो है सोशल एकॉनमिकल एन कल्चिरल एन एक्स्प्लाइटेशन को भी जो है दर्शाने का डेमोंस् तो यहां भी हमारे लिए सोर्स के तौर पर काम कर सकता है अब हम लोग मोटे मोटे तोर पर समझ चुके हैं कि क्या क्या जो है हमारे लिए modern इंडिया में सोर्स का काम कर सकता है और कुछ कुछ हम लोग जानने की इकोसिस भी कि देखिए इसमें जो है आपको conceptual framework बनाना जरूरी है आपके दिमाग में चीज रहनी चाहिए कि यदी कोई sources of modern इंडिया कह रहा है इसका मतलब क्या होता है बस इतना आपको समझना है ज्यादा इसमें रटना नहीं है क्योंकि आगे हम लोग जब पढ़ेंगे ना मैं हम लोग बात किये नहीं तो न्यूज पेपर्स भी होगा ही तो उसको हम लोग देख लेते हैं अभी हम लोग मैं न्यूज पेपर्स का किया था वो कहां चला गया यार यह ट्रेविलर्स का क्या है इसे मैं थोड़ा सा देख लव हूं इसमें कुछ ठ्राविलर्स के बारे में दिया हुआ है तो मुझे लगता इसको भी थोड़ा सा डिस्कसन कर लेते हैं तो मैं बहुत लालची आदमी हूँ मैं चाहता हूँ कि जितना मैं मेरे पास है मैं सब कुछ दे दूँ देखिए इसमें कुछ-कुछ दिया हुआ है देखिए फ्रांसिस वर्निया के बारे में एक आर्टिकल मैंने डाउनलोड किया था देखो यह सब पीजडी में होता है करके को इसमें बहुत तरह के नाम आ सकते हैं जैसे जेम्स लिंड है सतरह सो सुला सचोरानवे विल्यम विद्रिंग है यह सब केवल नाम ही आप याद रखोगे कापी हो जाएगा तीक है जैसे कारल का क्या लिनेशियस सिस्टेमा नेचर दा सिस्टम ओफ नेचर के नाम से इस किता में क्या लिखा है दा स्वीडिस नेचरलिस्ट लेड आउटा क्लासी फैक्टरी डिजाइन टू केटोगराइज ओल प्लांट फॉर्म ओन दा प्लानेट नोन और अन्नोन टू एउरोपियंस ठीक है यह इस चीज में जिक्र किया गया है चलिए उसके बाद आगे हम लोग इसमें और बात करें तो देख सकते हो क्वीन क्वीन क्राउड ड्रफ के बारे में है 1743 से लेकर 1819 इनों ने जो स्टडी ओफ मेडिसिन किया है हिंदुस्तान में तो यह देखो नाम याद रखना आपसे पूछा जाएगा दा स्टडी ओफ मेडिसिन किसने लिखा है तो भाई क्वेंटेन यह चीजे आपको क्लियर करने होगी मैं नहीं कर सकता है इसमें कुछ इसका भी पीडिएफ मैं दे सकता हूं लेकिन जो सीरियस कानेडेट होंगे केबल वही पियरा सोनरेट है तो यह 1748 से 1814 है यह निफ्यू है फ्रेंच बोटनिस्ट के क्या नाम है उनका प्यारे पोबरे वो फ्रेंच नेच्रलिस्ट थे एक्स्प्लोरर थे उन क्लावडे फ्रांसियस लैंबर्ट है तो इन्होंने लिखा इंडियन फिजिशियंस के बारे में ठीक है उसी तरीके से आप देखिये जॉन हेंड्री ग्रोज है 1750 से 83 यह सिविल सर्वेंट है इस इंडिया कंपनी के अंतरगर्थ ठीक यह ब्लड़ी फ्लक्स के बारे में ल कि अस्टीवेड ड्राई यह भी जो है आप देख सकते हो कि यह भी clinical पर ही है climate पर देख सकते हो naught रिलेटेड और natural कि तरीके से कास्ट और नेवर है इतना टाइमिंग दिया हुआ है यह इंजिनेरिंग से उफ्लक्रतु बहुत सारे लोग और Edward Ivis है मैं कितना नाम बताओ मारे लिए कम हो जाएगा आपके लिए बहुत जादा हो जाएगा Edward Terry है इनका भी काम है ये सारे लोगों का नाम आपको जो है याद रखना है मैं बस इसे Thomas Penant है ये सारा मैं आपको Hallwell की घटना आपको याद ही होगी 1711799 इनका टाइमिंग है इस्टन प्रैक्टिशनर विथ ग्रेट मॉडेस्टी इन होने किताब लिखी और इसमें स्मॉल पॉक्स के बारे में डिजीज के बारे में बेसिकली चर्चा है तो ये सुचनाय भी जो है आपके लिए जानना जरू पॉरी है देखिए यह हमने पीडियेप बनाया था सोर्सेस फॉर दा स्टडिय ओफ मॉडन इंडियन हिस्ट्री इसमें लिस्ट है न्यूज पेपर्स का और जन्रल्स का ब्रिटिस इंडिया के दोरान जैसे बंगाल गजट आता है 1780 में और जेम एकलकत्ता से छपता है जे इटर भी हो सकते हैं तो मतलब जो इंपोर्टेंट आदमी है जो आप से पूछा जाएगा एक्जाम में वही यहाँ पर मेंसेंड है तो 1780 में आया था बंगाल गजट उसी तरीके से संबाद को मूदी है संबाद को मूदी है विकली अखबार था सापता ही बंगाली में खूर्शन हिंदी 1822 माया कलकत्ता से राजारा मोहंडा द्वार का नाथ्टेगोर ठीक है इन दोनों ने इस पर काम किया बंबे टाइमस है तो यह 1861 में छपा है कंटिनीव है टाइमस ओफ इंडिया का ही ग्रूप है टाइमस ओफ इंडिया ग्रूप है उसका अलाग अलग चलता है तो बंबे टाइमस है अठारा सो और ठीक है बंबे से छपा है रोबर्ट नाइट है और थोमस बर्नेट है उसके अलावा देखिए रस्त गोफ्तार है यह गुजराती का है ठीक है गुजराती भासा का 1851 में दादा भाई ने रोजी ने इसको जो है किया हिंदू प गुशन है यह यार काफी मतलग थोड़ा लंबा है तो ध्यान रखना इंडियन मीरर है 1862 में कलकत्ता से छपा देवेदना टैगोर और एंडियन सेन है बंगाली है यह जो है अम्रित राज पत्र अम्रित राजगरों में अम्रिता बाजार पत्रिका दफस्ट वर्नाकुलर पेपर से यह 1862 में छपा कलकत्ता से छपा गिरिश चंद्र घोस है और एसेन बेनरजी बाद में इसको टेक ओवर कर लिये थे 1889 में यह नेशनल पेपर है 1865 में छपा है कलकत्ता से देवेदना टैगोर है अम्रित बाजार पत्रिका बंगाली में सुरु में छपा था बाद 1873 में छपा कलकत्ता से बंकिम चंद्र चटर जी है दा स्टेट्समान की बाद कर 1875 में छपा दा कलकत्ता से और रोवर्ट नाइट है देखो मैक्सिमम आप देखो कि कलकत्ता बंबई मदरासी है इसके पीछे बजा है कलकत्ता से ज्यादा इसलिए भी है क्योंकि कलकत्ता त पंदार अखवार है 1878 से स्टार्ट हुआ था मदरास से जी एस ऐयर उसके हेड थे बीर आगवाचारे भी थे सुवराव पंडित भी थे दट रिब्यून की बात करें 1881 से स्टार्ट हुआ है लाहर से स्टार्ट हुआ है दयाल सिंग मजीठिया इसके हेड थे सुधार का के नित्रित में छपा है तो यह भी एक बार देख सकते हो केसरी और मराठा के बारे में आपको पता होगा यह महाराठा लिखा हुए है इसको आप मराठा कर लीजे ठीक है यह अंग्रेजी विकली था और केसरी जो नाम है यह किस में था यहाँ पर कंफ्यूजन है जिसका नाम मराठी है वह अंग्रेजी में छपता है जिसका नाम केसरी है वह मराठी में छपता है ठीक है बॉम्बे से छपा 1881 से तीलक और चिपलूंग कर और आगार कर उपर में जो पढ़ है जी जी आगर कर वही सोदेश मित्रा की बात करें तो मदरास से छपा है जी यह सईयर जो आ संध्या की बात करें तो संध्या मतलब श्राम होता है किसी किसी का नाम भी होता है 1906 बंगाल से और यह जो है ब्रम्व नंदन उपाध्याएं हैं इंडियन सोसे लॉजिस्ट सवाल पूछा गया इससे लंदन से छपा श्राम जी क्रिस्ट बर्मा और बंदे मात्रम पेरिश से मैडम भी खाजी कामा ने यह पहली महिला है जिन्होंने जो है जंडा फाराए था स्टूवर्ट गार्ड में साथ स्विट्जर लैंड में गलत नहीं हूं तो ठीक है मैडम भी खाजी कामा फ्री हिंदुस्तान जो है वह बैंक्वर से बैंकवर वही कनाड़ा का आपको प तलवार है बर्लिन से छपा है बर्लिन कहां जर्मनी जर्मनी की राज़ानी न बिरेंद्र नाथ चटोपध है बॉम्बे क्रोनिकल है डेली छपता है 1913 से है बॉम्बे से छप रहा है फिरोज सा महता है और बीजे होर्मिनन है बीजी होर्निमन और देली से कंटिनीव हो रहा जैको जैसे ही 1920 आ गया तो दिली ये पहुँच गया राज़दानी परिवर्तन हो चुका है केम पनिकर है और उसके बाद केम पनिकर यह जो अख़वार है वह एक तरीके से जो है पार्ट ओफ अकाली दल मुव्मेंट के तहद जो है छपता है लीडर जो है वह अंग्रेजी में छपता है मदन मुहन मालवी यह हैं इसके हेड बही स्कृत भारत 1927 में बियार अमबेद करके द्वरा लाया गया है एक मुक नायक भी अमबेद करके द्वरा लाया गया था यह कब लाया गया था यह आप लोग पॉमेंट सेक्शन में बताना यह कुड़ी अरासु है जिसमें पेरियार ने एक बार अमबेद करके लिए आठकेल भी लिखा था और भगत सिनको जब फासी पड़ी थी तो तब भी आठकेल लिखा था इन्होंने 1910 से चपर यह तमिल भासा में एबी रामा स्वामी नायकर पेरियार जिन्होंने साउथ हिंडिया में सेल्फ रेस्पेक्ट मुव्मेंट चलाया और आपको पता है कि बहुत बड़े एथिस्ट हुए हैं जिन्होंने बहुत सारे सवाल खड़े किये थे भगवान के कारी हैं साउथ के और एसेस मिरजाकर हैं और के इन जोगेल कर हैं यह भी उनके साथ मिलकर उसमें काम कियें कुड़ी अरासू में आप से पूछा जाए किस भासा का न्यूज पर था तो तमिल का इस तरीके से पूछा जाए कब छपा था कौन-कौन लोग थे इसमें इस तर नियाल है नेशनल हेराल्ड जिसके मामले में फसे थे कुछ दिन पहले सुनिया गांधी लोग तो 1928 से छप रहा है जवाहलाल नेहरू इसको लीड कर रहे थे दिल्ली से छप रहा है ठीक है ताजगीन उल अखलाक की बात करें तो एक जनरल है 18-70 से छप रहा है सर सेयद हम् मौलाना मुहम्मद अली अभी है कि नहीं मुझे मालूम नहीं अल बलाग और अल हिलाल आपको पता होगा कि यह दोनों जो है उर्दू का विकली न्यूज पेपर है 1912 से कंटिनीव है अबुल कलाम आजाद जिनके अस्मृत्ती में जो है भारत का सिक्षा दिवस मना जाता ह और उसके अलाबा जो है मौलाना अवुल का जाम अजाद को भारत का पहला सिक्षा मंत्री भी गोसित किया गया था तो यही वो वही है और प्रताप है प्रताप एक मेरे दोस्त का भी नाम है लेकिन यहाँ पर प्रताप हिंदी निउस्पेपर है आपके भी दोस्त का हो सकत 1913 से है गनेश शंकर विद्यार्थी इसके जो है हेड है गनेश शंकर विद्यार्थी के नाम पे अभी पत्रकारिता के छेत्र में जर्नलिजम के फिल्ड में कई तरह के पुरस्कार दिये जाते हैं बड़े साहसी ब्यक्ति थे इंडिपेंडेंट न्यूज पेपर था 1919 से आपको पता 1919 में क्या क्या घटनाय घटी थी याद होनी चाहिए आपको मोतिलाल नहरू नहिसका नित्रित्व किया था अभी जबालाल नहरू लॉंच नहीं हुए हैं मुक नायक अभी अभी उपर पढ़े मराठी छप्ता था विकली था 1920 में निकाले थे अमबेद करने मुक नायक का मतलब क्या था है मुक का मतलब गुंगा तो भारत के जो दली थे जो पिछड़े थे जो सोशित थे जो वंचित थे जो बही स्कृत थे उनकी आवाज को इसम लागा है यंग इंडिया यह विकली जर्नल है सापताहिक जर्नल है 1919 से और यह जो है एमके गांधी इसको स्टार्ट किये थे यंग इंडिया को पढ़िएगा बहुत जरूरी है यंग इंडिया के बहुत सारे आर्टिकल को जो है अमबेद करने अपने कलेक्टेट वर्क्स और अम्भेत कर पढ़ेंगे तो यहां इंडिया के कई सारे आर्टिकल को होट किया है अम्भेत करने नव जीवन है तो यह भी ग Anguji का ही है तो बिखली न्यूष पेपर हैं हों 29 में स्टार्ट हुआ इंच के गांधी ने किया था अब 29 तीस 31 तीस 31 भद stir तीन बार है कि वहाँ पे जो है डिवेट में अमबेत कर जीच जाते हैं तो यहां के हरिजन्स को यहां के दलित को जो है सेपरेट इलेक्टरोट का अधिकार मिलता है तो अंटचेवल्स का आवाज उठाने के लिए अमबेतकर को निकालने लगते हैं 1931 से इससे पहले कोई काम है, एम के गांधी, मोहंदास करम चंगांधी, जो गांधी जी के fan होंगे, नराज मत होईएगा, जो अंबेत करके fan होंगे, ज्यादा खुस मत होईएगा, क्योबिछ fan, कोई भी हो, fan ठीक नहीं होता, हिंदुस्तान जो है एक दैनिक अख़वार था डेली दैनिक मतलब डेली 1936 में महदन मोहन बालविये आज यानि 25 दिसंबर को ही इनका जन्व दिवस है और आज ही के दिन अटल विहारी बाजपई पूरु परधान मंत्री का भी जन्व दिवस है बीएचिव के फाउंडर के दोर पे थे और बीएचिव के स्थापना 1906 में की गई थी 1910 तो इसके पैसंद के गई थी तो इसने सारे निवज पेपर्स थे जिसके बारे में हम लोग जिकर किये ठीक है चलिए तो यह सारी सीजों को याद रखिएगा बहुत ही ज़ादा जरूरी है साथियों आपके लिए अब मुझे लगता है कि इसमें कुछ चीजे दिछूट गई होंगी तो उसको हम लोग अगले लेक्चर में कवर करेंगे लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि लगवग हम लोग कवर किये है क्वाइन्स वगरा के बार में भी जिक्र किये यहाँ पर किया गया है तो मैं कोसिस करूँगा कि और इसमें जो है एक लेक्चर और लूँ लेकिन अब यहाँ से जो है पॉलिटिकल हिस्ट्री हम लोग कांटिन्यू करेंगे नेक्स लेक्चर से बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए और जो लोग जो है किस क्लास को आपके फ्रेंड है कोई एक्सेस करना चाहते हैं और वो नहीं कर पा रहे हैं इसका तरीका नहीं पता तो मैं उनके लिए हिंट दे दूँ कि आपको कुछ करना नहीं है आपको जो है जिस तरीके से मान लिजे कि आप आपका कोई मेल आइडी है आप उस मेल आइडी से अपनी पर जाएंगे यूटूब पर जाएंगे कुसुम नेट क्लासेज आप ढूंडेंगे कुसुम नेट क्लासेज तो YouTube पे पूरा एक ही कुसुम नेट क्लासेज है यहाँ पर जाना है आपको फिर इस आइकोन पर जाना है आइकोन पर जाने के बाद आपको ज्वाइन बटन पर जाना है ज्वाइन बटन पर जाने के बाद आपके पास सिर्फ एक ही option है 799 रुपया आपको पर मंथ पर मंथ कहने का मतलब क्या है कि जैसे एक महिने में आपको 799 रुपया देना होगा अब ये हो सकता है कि सर modern history का fee कितना होगा तो modern history का fee कोई fix है नहीं जैसे हम लोग का target है कि 2 महिने में जो है इसको cover कर ले 2 महिना बहुत है maximum जाएगा तो तीन महिना पर मेरा target दो महिने का है तो दो महिना यदि जाता है तो आपको 799 और फिर next month तो 799 देने होंगे तो यह monthly wise इसलिए क्या है ताकि सब लोगों के लिए affordable हो सब लोग इस चीज को afford कर सकें तो आप यहां से join बटन के थुरू जा करके प्लिक करेंगे फिर आपसे मांगेगा आपका address मांगेगा और आपसे payment का जो है कैसे आप करना चाहते हैं वो आपको यहां पर option देगा तो आप इसके थुरू कर सकते हैं करने के बाद क्या होगा उसका फायदा क्या है कि जैसे यहां हाँ पर प्लेलिस्ट है modern India ही हम लोग पढ़ा रहे हैं तो इस प्लेलिस्ट को सिर्फ वहीं लोग video को देख सकते हैं जैसे देख सकते है पिछला वीडियौ हम ने पढ़ाया था तो यह जो चैनल के मेंबर्स हैं वही देख पाएंगे फाला वीडियो को मैंने ऐसे ही रखा उसी तरीके से कुछ-कुछ वीडियो को जो पेड है जैसे मुगल हिस्ट्री में यह लेक्चर देखिए जैसे मुगल काल का सोर्सेज है दोनों ते दोनों पेड है आपको यह मेंबर्स के लिए केवल accessible होगा आप इसको access कर सकते हैं उसी तरीके से historiography के section में आएंगे तो कुछ वीडियो है जैसे की generalization का वीडियो है तो आप इसको जो है paid करके paid एक ही वार करना है मतलब एक वार paid करना है बाकी जो भी वीडियो paid है इस पर सब वीडियो देख सकते हैं बहुत बहुत शुक्रिया थांक्यू सो मच टेक केर